अभी हमारे साथ अशोक महतो की पत्नी कुमारी अनीता हैं। इनसे जानने का प्रयास करेंगे कि मुंगेर लोकसभा में इनके साथ जो है क्या क्या हुआ था और आगामी जो विधानसभा का चुनाव होने वाला है तो इसको लेकर जो है इनकी क्या तैयारियां हैं। सबसे पहले मैडम आपका स्वागत है।
नमस्ते।
कि चुनाव में जो है आपका एक वीडियो वायरल हुआ था कि काफ़ी जो है आपके साथ दुर्व्यवहार हुआ था। पहले हम उस विषय पर चर्चा करेंगे कि आपके साथ जो है क्या क्या हुआ था।
देखिए, मैं शॉर्ट में यही कहूँगी कि चुनाव के दरमियान और जिस दिन चुनाव था तेरह मई को, उस दिन भी जो वाक़या हुई वो सभी जनता को पता है। और आप देख सकते हैं कि उसके बाद भी हम लोगों ने और पहले भी जो हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट तक गए, उसका क्या नतीजा निकला आ, वो जनता को अंडरस्टूड है। और पूरी जनता, मैं सबसे पहले धन्यवाद दूंगी अपने मुंगेर लोकसभा क्षेत्र के और तमाम बिहार वासियों को भी कि उन्होंने जो मुझे साथ, समर्थन और अपना प्यार, स्नेह और इतना वोट दिए, उसके लिए मैं अपने आप को हमेशा हमेशा ऋणी मानती हूँ। और मैं इस हार को हार नहीं समझ रही, ये जनता ने मुझे जीत दिलाई है। ये हार हर मायने में उस लेवल से मैं देखती हूँ कि मैं इस प्यारी जनता के लिए हारने के बाद भी मैं सजग हूँ, तत्पर हूँ, उनके हर सुख दुख में अपने आप को खड़ा रखने के लिए। अब आगे तो जनता है ही, वही मालिक हैं।
काफ़ी दिनों के बाद जो है आप स्क्रीन पे आज दिख रही हैं। कुछ लोग ये भी कह रहे थे कि पता नहीं मैम जो है फिर से जॉब में चली गई या क्या हुआ, क्योंकि काफ़ी दिन तक जो है आप सोशल मीडिया पर जो है ये अपना मैसेज नहीं दिए।
नहीं, मैं जनता से टच में हूँ और लगातार फ़ोन कॉल्स पे, कॉन्फ्रेंसिंग से, फेसबुक पे, और हमारी बातें हमेशा हो रही है जनता से। और आप पूछ सकते हैं जाके घर घर में जितने लोगों ने हमें कॉल्स किए हैं, उनकी जो भी लाचारी परेशानी रही है उनको मैं बराबर सुनते आ रही हूँ और जो हर संभव प्रयास जितना बन रहा है मुझसे वो पूरा मैं करते आ रही हूँ। और मुझे खुशी हो रही है, मैं मुझे पता भी नहीं चल रहा है कि मैं हार चुकी हारी हूँ। मुझे हमेशा लगता है कि मैं जो सोच था कि मैं जनता के लिए समर्पित हूँ, उनके सुख दुख में मैं अपने आप को साथ रखना है, तो बस मैं वैसे ही हूँ।
आगे क्या इरादा है मैम, क्योंकि आप एक जो है अच्छी खासी जॉब कर रही थी, जो है कहीं ना कहीं लगता होगा कि जो है जॉब करें या राजनीति में जाएं।
नहीं, देखिए, मैंने ऐसा कुछ भी बहुत ज़्यादा बड़ा करके कुछ नहीं सोचा। मेरा जो पहले सोच था, मैं जनता के लिए समर्पित थी, का, काम करना, कर्म पे मैं विश्वास करती हूँ, सेवा के भावना से प्रेरित हूँ और सेवा करना में मुझे खुशी मिलती है, तो बस मैं उसी तरह से हूँ, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता इस चीज़ से।
आ, लोगों को कहीं ना कहीं एक जगह से पहचान होता है, एक जगह से जो है ज़्यादातर उनका जो है ये पहचान मिलती है लोगों से। और आपका जो है दो दो जो है लोकसभा आपके साथ हैं, कहीं कहीं ना कहीं देखा जाए मुंगेर लोकसभा की बेटी हैं और नवादा लोकसभा जो है आपका ससुराल हो गया, तो अब जो है आपको दो दो ऑफर मिल रहा है दो जगह चुनाव लड़ने का, तो कहाँ से चुनाव लड़ेंगे आप?
मैं आपको इस मामले में शॉर्ट में बताना <laughs> बहुत लेंदी हो जाएगा, लेकिन मैं शॉर्ट में ज़रूर बताऊंगी कि मुझे इतने कॉल्स आ रहे हैं, इतने लोगों का साथ और समर्थन सिर्फ दो जगह से ही नहीं, पूरे बिहार के पूरे बिहारवासी मुझे इतना साथ, समर्थन, प्यार।
जी
और ashok mahto जी, मैं सौभाग्यशाली समझती हूँ कि मैं उनकी पत्नी हूँ और जिनकी वजह से आज मुझे पूरे बिहार के लोग, मुझे इतने कॉल्स आते हैं और सभी कहते हैं मैडम यहाँ से, मैडम यहाँ से, यहाँ यहाँ से। तो अब आगे जो पार्टी करेगी, जो उनका आदेश होगा, जो हाई कमान से, तो उनके आदेश का पालन करेंगे।
जी ashok mahto जी कहीं ना कहीं हमारे यहीं चैनल पे बाइट दिए हैं कि जो शीर्षाधीश का आदेश होगा, कहीं ना कहीं उनका बस मेरा एक ही लक्ष्य है, कहें तो ashok mahto जी का सिर्फ एक ही लक्ष्य है, तेजस्वी यादव जी को मुख्यमंत्री बनाना, कहें तो जो है आर जे डी का सरकार बनाना। तो इसके लिए जो है वो चुनाव लड़ने के लिए जो है नहीं सोच रहे हैं, यानी पार्टी का जो आदेश होगा तो इसमें जो है kumari anita जी क्या सोचेंगे यदि आपको टिकट नहीं मिलता है या तो फिर आगे जो है क्या करेंगे?
कोई नहीं, जैसा ashok mahto जी कह रहे हैं वो उनकी सोच बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही है। और मैं भी गुजारिश यही करूंगी कि ठीक है, पार्टी जो आदेश करेगी वो तो पालन करना है, लेकिन उनकी सोच बिल्कुल सही है और हमें बस जनता के बीच में रहना है।
जी मुंगेर लोकसभा से कोई भी विधानसभा या नवादा लोकसभा से कहें तो वारसलीगंज विधानसभा से, दो में से आप जो है ज़्यादा किसको ये पसंद करती हैं चुनाव लड़ने के लिए?
देखिए, पसंद और नापसंद वाली बातें में ना मैं बिल्कुल नहीं फंसती, क्योंकि मुझे इतनी क्लैरिटी दिखती है। हमें पूरे बिहारवासी जो हैं, जो हमें साथ दिए हैं, जो मान दिया है इतने वोटों दे के, बस मुझे सेवा करना है और अब ये तय करेगी पार्टी और जनता।
मुंगेर लोकसभा में चुनाव में मैम कहीं ना कहीं आपका जो है गाड़ियाँ का जो है शीशा तोड़ दिया गया था, आपके साथ जो है कुछ ऐसा हुआ था, तो लगता होगा कि नहीं हमें वहाँ से नहीं अब जो है वारसलीगंज विधानसभा से टिकट मिल जाता तो यहाँ जो है हमारे साथ कुछ अच्छा रहेगा।
देखिए, हम अपने बारे में बाद में सोचते और शायद सोचते भी नहीं कि मेरे साथ जो हुआ और मैं क्या करूँगी आगे या अभी।
जी
मैं जनता के बारे में पहले सोचती हूँ। और देखिए, कहीं पोजीशन मिलती है तो एक पावर मिलता है और पावर का यूटिलाइज जो होती है, अगर मुझे मौका मिला पावर का, तो वो जनता समझ जाएगी कि कम समय में इन्होंने क्या कर दिखाया है।
जी जी
तो बस मैं इतना ही जानती हूँ कि इससे ज़्यादा मैं क्या बोलूँ।
जी जनता को जो है क्या मैसेज देना चाहेंगे आप?
मैं अपनी प्यारी सभी जनता को ये मैसेज देना चाहूँगी कि आप लोग जागरूक हैं, थोड़ा सा और जागरूकता की ज़रूरत है। हम सबों को मिलकर एक चीज़ पर फोकस करने की ज़रूरत है, एकजुट होने की ज़रूरत है, दिग्भ्रमित नहीं होना है, अपने एक एक वोट की कीमत को समझनी है और सही नेता को चुनने की चुनने के बाद ना, जो आपके सुख दुख में, देखिए, कह देना करनी और कथनी में बहुत फ़र्क हो जाता है, तो आप एक समता लाइए, समरसता लाइए, तभी कुछ हो पाएगा। इसको समझने की बहुत बहुत ज़रूरत है, नहीं तो कुछ नहीं हो पाता। कमज़ोर आप भी हो जाते हैं और अच्छे नेतागण को नहीं चुन पाते, वो भी कमज़ोर हो जाते हैं। तो ये समझना है, एकजुट होना है और पावर को समझनी है।
आप एक महिला नेत्री हैं और मुंगेर लोकसभा में ऐसा क्या करके जो है आपने वहाँ दिखा दिया है कि बड़े बड़े नेता में जो है कहीं ना कहीं एक भय पैदा हो गया है। अभी विगत दिनों ही देखा जाए बिहार के मुखिया नीतीश कुमार जी जो हैं, जो वहाँ के बाहुबली कहे जाते हैं anant Singh ji, उनसे मिलने के लिए आते हैं, तो ऐसा क्या जो है आपने वहाँ कर दिया कि एक मुख्यमंत्री को जो है वहाँ आना पड़ रहा है?
सच्चाई, ये सच्चाई है, क्योंकि मैंने दिल से जुड़ी हूँ, जनता ने मुझे दिल में जगह दी है और मैं भी उनके साथ दिल से जुड़ी हुई हूँ। मैं जो बोल रही हूँ, जो बिल्कुल खरी हंड्रेड परसेंट सच बोल रही हूँ, मैं जनता के लिए इतना समर्पित हूँ कि आज भी हारने के बाद भी मैं उनके लिए हंड्रेड परसेंट समर्पित हूँ, उनके लिए हर सुख दुख में काम करूँगी। आप पूछ सकते हैं, हमारे मुंगेर लोकसभा के छः विधानसभा में आप जाके देखिए कि जनता से घर घर पूछिए, उन्होंने जितने भी कॉल्स आते हैं मुझे, मैं हर कॉल को अटेंड करती हूँ। उनके सुख दुख के लिए मैं अपने आप को समर्पित रखी हूँ। बस अब मुझे क्षेत्र और ज़्यादा कंटिन्यूअस भ्रमण करना है और उनके पूरे रूबरू होके उनका काम करना है।
जी, तेजस्वी यादव जी के एल्गोरिथम के बारे में क्या कहेंगे, क्योंकि उनका सबसे बड़ा जो होता है ए टू जेड की पार्टी जो है वो अपने आप को समझते हैं, अपने आप को मानते हैं, तो उनके लिए क्या कहेंगे?
तेजस्वी यादव जी बहुत कर्मठ इंसान हैं और अपनी पार्टी को बहुत मजबूती से आगे ले जाने के लिए समर्पित हैं। मैं उनका तहे दिल से शुक्रिया करती हूँ और मैं खुशनसीब हूँ कि मैं इस पार्टी से जुड़ी हूँ और मेरी कोशिश होगी कि मैं अपना हंड्रेड परसेंट दूँ इस पार्टी के लिए, तन मन हर तरह से।
जी जी धन्यवाद। तो हमारे साथ जो है अशोक महतो की पत्नी कुमारी अनीता जी हैं। तमाम जो है मुद्दों पर इनसे वार्तालाप हुई। बाकी आप लोगों की क्या प्रतिक्रिया जरूर बताएंगे। बाकी सभी का बहुत बहुत आभार, धन्यवाद।